सब्सक्राइब कीजिए हमारे ट्विंट अर्बो यूट्यूब चैनल को और दवाईए बेल आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मारुती सुजी की अपनी फैमिली कार वागनार को लांच करने वाली है इलेक्ट्रिक अफ्तार में जी हाँ वागनार की इलेक्ट्रिक वेहिकल लांच होने वाला है कुछी दिनों के अंदर तो चलिए जानते हैं क्या क्या रहेगा वागनार इलेक्ट्रिक वेहिकल में क्या कै से range रहेगा एक charge में कितने kilometer चेल सकता है कब launch होगा यह safety feature रहेगा या अभी जो वागनार में जितने सारे features मिलता है वो रहेगा या नहीं price range क्या रहेगा पूरा details नमस्कार मैं हो रस्मिकाम आप लोगetus देख रहे वह YouTube चैनल तो चलिए सुरू करते हैं बात करें, इलेक्टरी वहिकल्स की उससे पहले बात करते हैं, कुछी दिनों पहले लोग बात करते थे हैं, हाइस्बै गाडियों के बारे में, सेडान गाडियों के बारे में, गाडियों के बारे में अगर चर्चा चलती थी तो सिर्फ फिर सिर्फ लोग बात करते थे, कितने माईलेज देती है इंडिया में तो यही प्रचार चल रहा था कितना देती है हलाकि यह भी मारित तो स्लोगान भी बन गया था हलाकि अभी जो है तो टाइम कुछ चेंज हो चुका है अभी SUV का जमाना चल रहा है लोग स्टाइरिस SUV पसंद करते हैं सब्सक्राइब करें देती हैँ उस को ओपर भी कफी जज्यादा डिसक्र सूफ्च चल रहा है तो यह था हमें पता चल रहा है या काफी तरकी हो रहा है लेकिन अभी जो है ना तो इलेक्ट्री वहेकल का दिरह दिरह जमाना आ गया है क्योंकि बात करें 2020 से इलेक्ट्री वहेकल का जमाना शुरू हो रहा है यही से अगर बात करें जितने सारे बड़ी कंपनिया है जो कि काफी पॉपुलर इंडिया में वह सा से कंपनिया अपनी electric vehicles को कुछी दिनों के अंदर launch करने की planning कर रहे हैं उसके उपर पूरा काम चल रहा है तो हाला कि दिख जाएगा आपको आगे जिरे जिरे ने ने गाडिया electric vehicles आ जाएगा सारी कंपनियों के तरफ से मारतु सुझी के अपनी वागनार की electric का model launch करने वाली है कुछी दिनों के अंदर सिर्फ बात यही तक नहीं है हाला कि central government और state government jointly promote कर रहे है electric vehicles को अगर बात करें मारतु सुझी के वागनार के बारे में तो यह गाड़ी एक फैमिली कार तो ही मारतु सुझी का काफी popular गाड़ी है हाला कि यह जो गाड़ी launch होने वाली है यह काफी बहितरिन होने वाला है इसमें जो battery pack लगेगा यह 180 km range आपको दे देगा एक full charge में और इसमें fast charging का support भी मिलने वाला है हाला कि इसमें कुछ gear बगेर नहीं रहेगा अब automatic transmission पर यही गाड़ी चलेगा तो यह काफी अच्छे है और इसकी service cost के बात करें तो हाला कि इसमें आपको कुछ है उतना service cost नहीं पड़ेगा यान कि maintenance आपको उतना ना के बराबरी ही रहेगा हाला कि maintenance गाड़ी में होती क्या है गाड़ी की engine में maintenance होती है जिसमें engine oil डलता है filter change होता है cool and oil change होता है तो monthly maintenance लगता है जैसे कि electric vehicles में नाके वराबर ही रहेगा battery pack रहेगा चार्ज करेंगे चलाएंगे features की बात करें तो इसमें आपको same features आपको मिल जाएंगे हो सकता है ज्यादा features भी कुछ मिल जाए features की बात करें जिसमें जैसे कि आपको ट्रसके इंफोटेंडमेंट सिस्टम जिसम में आपको android auto apple car जैसे features navigation parking sensor parking camera जैसे features keyless entry push start button ये तो रहेगा ही रहेगा safety standard में रहेगा जैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं वागनार की प्राइस रेंज सुरू हो सकता है सेवन लाग से और इसकी launch date की expect करें तो यह हम expect कर सकते यहली 2020 तक या mid of 2020 तक जा सकते हैं हाला कि मारती सुझुगा जो जैसे काम चल रहा है जो गाडिया expect कर रहे हैं जितने जल्दी आएगा उससे वागनार की electric vehicle को इंडिया में देखा जा सकता है हाला कि tested होते हुए काफी जगाओ पे देखा जा चुका है तो यह काफी कम दिन है कि यह गाड़ी launch हो जाए तो यह था मारती सुझुगी की वागनार electric vehicle के ऊपर आपको कैसा लगा यह वीडियो प्लीज अगर अच्छा लग होगे जी नीचे discussion में लिंक दिया गया है और एससे दे ने वीडियो देखना चाहते है आटो मुबाइल को ओपर प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते नेक्स वीडियो में टिल दन टेक केया बेसे बाब बाई